प्रभू राम देव भगवान अल्लाह खुदा ईश आदी नाम एक ही शक्ति के हैं वो कैसा है कहा है कैसे मिलता है किसने देखा है ये प्रश्णवाचक चिन पूर्ण रूप से हटाने के लिए अवश्य सुनिये जगत गुरू तत्व दर्शी संतराम पालजी महराज के अमरित वचन सर्व पवित्र धर्मों के पवित्र शास्त्रों के आधार पर पुन्यात्मों जैसे गुरू गरंत साहिब क्या है ये तो एक विधान है बगवान का और उस विधान को मेंटेन करने के लिए राजा की हो सकता होती है संत की तो जैसे हमारा विधान बना के छोड़ दिया और कोई पर धान मंत्री राष्टर पती कोई बढ़े नहीं और यूं कहें जा कि इस विधान कोई राष्टर पती मान लो तो सब अप अपनी डफली बजावंगे वह तो सारा बात विगड़ जाएगी तो उस विधान में जो भी नियम है उनका पालन करवाने वाले संत की ओसे खताव से पड़ेगी और तब ये धार मिक्ता बनी रही ये दास का एक संत होने के नाते एक सला है और सचाई है तो अब ये कितना अंतर हो गया उसी पुईतर द्रम में मुसल्मान द्रम चला उससे में भी उसमें कोई ऐसा मास और सराव का और तमाखु का बिलकुल समावेश नहीं था और अब इसमें भी ऐसे ही बहुत बुराईगर करगी मास खाते हैं और तमाखु पीना ये तो आवाँ बात होगी है तो पुनातमो अब ये अधरम का नास होगा नास तिकता का अन्त होगा और सब लोग धरम की तरफ चलेंगे क्योंकि अधरम करके सब चख चुके हैं सराव मास तमाखु पी के ठख चुके हैं लेकिन इनको कोई भी कलप नहीं दीखता है क्योंकि समाज के अंदर ये बुराई गणीगर करगी और कदम कदम पर आगया साथ ही मिले है पीने और खाने वाले तो अब ये दास जो ट्राई कर रहा है कोसिस कर रहा है कि सबत समाज बनाए और समाज ही बच्चे जो पनात्मा हैं वही अधिक मातरा में हो जाएंगे बेड़ी सराव मास तुमाखों से दूर और सत्वग्टी करने वाले तो दीरी दीरे उन बुराई को हटाएंगे अन्ने को भी दूर करेंगे वो भी देख हम देखा फिर अच्छाई पर लगेंगे जैसे देख हम देखा ये बुराई सब मैं घर कर गी है अब परसंग दो चल रहा है पनात्मो कि अब ये दो समय है ये इन चार युगों की करीम है सत्यूग त्रेता द्वापर की और इस कल्यूग की अब ये प्राइम टाइम है बगती का मोक्स कराने का सत्यूग त्रेता द्वापर में परानी वैसे ही बहुत सुखी थे अच्छी आत्माओं का जनम होता है तो वो जो भी बगती सास्तर विरुद भी कर रहे होते हैं तो भी उनको सुख होता है तो वो ये समझ बैठते हैं कि जो साधनाए हम कर रहे हैं इनी से हमें लाब हो रहा जैसे ये दास पहले बगवान स्री किरसन बगवान विशनो बगवान संकर जी बाबा स्याम जी, अनुमान जी और भी जो भी देवी देवता हमारे पुचर धरम में हमें पूजे बता रखे थे, सब की पूजा करते थे और वो अब पता चला है, वो तो सास्तर विर्द सादना थी, जिससे लाब होई नहीं सकता, और फिर भी बहुत से धेर सारे सुख अपने जीवन में हो रहे थे, हम ये सोच बैठे थे, कि इनी सादनाओं से हमें लाब हो रहा है, अब पता चला कि उड़ी पूजाओं को करने वाले हमारे प्रोस में गाओं में उनके सरवनास हो गए, कभी बुदी नहीं गी, कि ये भी वही पूजा करते हैं, और इनका कतिनास हो गया और हमें कैसे लाब मिल रहा है वो प्रहरब्द कर्म ही हमें परफूलित हो रहा था, जिनके प्रहरब्द में पाप थे, वो पाप उनको कहर तोल रहे थे, जिनके प्रारवद में सुक थे, पुन करम थे, उनको फल मिल रहे थे, पूजा दोनों ही एक जैसी कर रहे थे, अब ये पता चला, कि जो साधनाएं हम कर रहे थे, उनके परतिफल से हमें कोई सुक नहीं था, ये हमारे पुन संसकार थे, पिछले जनम के संगृत, जो प्रारवद बन सारा दिन वकवाद करें, तास खेलें, कोई राम नाम का जिकर करें, उसका मजा करें, और उनके ठाट हैं, उनकी गाड़ियां चलती हैं, ट्रक चलते हैं, और वो कुछ भी ना करें, तो अब पता चला तत्वा ग्यान की रोसनी में, कि उस शर्व उनको प्रारवद ही प्रा हैं, और फिर चारदर लगा नहीं रख्या, तो वो जब तक उसकी अक्स्वता है, उसके अंदर वो चलती रहेगी, काम करती रहेगी, और फिर एक ही दम वो सब डाउन होगी बैटरी, सब लाब बंद हो जाएंगे, ठीक इसी परकार जिन पुन कर्मी प्राणियों के पिछल पन उनके साथ हैं, आज वो कती सुखी दिखाई देते हैं, और वो बगती भी ना करते हैं, वो बगती भी नहीं करते हैं, तो सास्तर विरुद कर रहे हैं, और वो फिर भी सुखी नजर आते हैं, तो उनको ये बरहम हो चुका है, कि हम जो पूजाएं करते हैं, ये हमारी इ प्राणियों का जनम उन योगम होता है तो उनकी पूरब जनम के संसकारों से उने फल लाब मिलते रहते हैं वो सूचते हम सुखिये इसी साधना से तो उनको कोई कहे के ये पूजा छोड़कर ये करो वो नहीं मानते दूसरा कारण उससे में क्या रहा कि उससे में सिक्षा नह करते थे वैसे पाट सालाओं में पढ़ा जरूर जाता था लेकिन अध्यातम मारग का ग्यान उनको नहीं दिया जाता था ना उनको अधिकार होता था सद्गरंथों को पढ़ने का जैसा भी वो बताते थे उसी आधार से वो केवल किरिया ही करते थे गुरू जी ने जो के तरीक तो उनको कोई संका संसे नहीं था और उनको जो मारग बता जाता था वे दोनुसार ओम नाम का जाप ही रिसी लोग दिया करते थे और कोई अन्य मंतर नहीं देते थे जैसे ओम नमें बागवते ओम नमें शिवाया जी ये मंतर नहीं जाप करते थे वो बाद में करन पर गुरुपरम प्रान से करते थे उनको बविसेक की समाक एकट्त्रीत होते थे, लेकिन लग उनको पिछले ही संसकारों से मिल रहा होता था, ओम मैं के जाड से उनको क्या लग होता था इम लोग पृब्रापति, जैसे आपने स्री माविर जहन जी के जीवन में बहुत बारदास ने दिखा है वो मापुरुष्टों वेदों सारसाधना करते थे जिस कारण से 80 लाख बार तो वो देवतापद को पराद किया उन्होंने और फिर कितना कैर टूटया पाप के कारण साथ करोड बार गदा, 30 करोड बार कुटा और बिल्लिया थी पता ने कितनी बार उन ऐसे कष्ट बोगे तो ये विद्धान है यहां के बगवान का तो सत्यूप्त रेता दौपर मैं कोई भी प्राणी प्रमात्मा के इस ग्यान को गरण नहीं कर सकता कोई ये कहे कि ब्रम से उपर बगवान है और कोई ये कहे कि स्रीकर्सन और राम से उपर कोई सकती है विश्णू और ब्रमा से उपर सकती है तो सत्यूप्त रेता दौपर मैं लोग नहीं मानते क्योंकि वो स्वेम सुखी होते और कल्योग में क्या है इसकाल न करीता थी राफिरी हमारे साथ क्या ही राफिरी की थी कि प्रमात्मा से कहा था कि जब तुम्हारा वो प्राइम टाइम आवगा कलियोग में पार करने का तो उससे पहले मैं अनेको पंथ, अनेको मजभ बना दूँगा सब को भर्मित करवा दूँगा मंदिर, मस्चिद, गुर्दवारे और इन तीर्थों तक सिमित कर दूँगा स्री राम करसन देवता आधी पर पूर्ण दर्ड कर दूँगा और जब तेरा कोई संत आएगा तेरा अवतार आएगा इस अज्यान का नाज करने के लिए तो उसकी कोई नहीं सुनेगा इसलिए काल ने कल्यूग कास में परमात्मा से मांगा था के कल्यूग में आप कितने ही प्रानी मुक्त करा लेना परमात्मा को पता था कबीर परमेश्वर जी को के सत्यूग तरेता द्वापर में ये प्रानी दुख ही नहीं होंगे इनके पुन इनके साथ रहेंगे ये मेरे विचारों को कती नहीं मानेंगे और कल्यूग में काल ने चाल चली थी कि इनको नाश्टी कर दूँ ये बग्दी चावए ही नहीं कोई आवे तो उनका संदेश वाहक प्रमात्मा का तो ये सुना ही नहीं जैसे पूरा चीन नास्टी को गया पूरा रूश नास्टी को गया काल का ये दाव था के भारत वरस को भी नास्टी कर दूँ इसके लिए इसने कौन से कदम उठाए पहले तो बुद्ध धरम की सुरुआत की बुद्ध धरम के उपर प्रमात्मा ने दया करी आदी संकराचारिये को वेज कर उस बुद्ध धरम को बंद किया और अपना धरम चला जिया कालव अगवान ने उसको भी ग्रिप कर लिया उसने स्री किर्शन, स्री राम, स्री संकर जी को सुप्रिम पाउर बता कर हमारे उपर ये पूरी साधनाए थोप दी और फिर साथ में मन ये तीर्थों और ये दामों की पूजाओं पर लगा दिये बंदरों की पूजाओं पर अब प्रमात्मा बड़े द्यालू है ये भी उनका एहसान है स्री आदी संकराचारिय जी का कि उसने हमें नास्तिक होने से बचा दिया ये जी बोद धरम भारतवरस में फैल जाता तो चीन जैसी दसा आज हमारी होती हम राम नाम बोल भी नी सकते थे लेकिन बात वही की वही रही आसमान से गिरे खजूर पर अटक गए लेकिन इतना अवस्य रहा कि हम धरमिक्ता की तरफ अगरसर रहे अब काल ने फिर दूसरा दाव खेला नास्तिक बनाने का ये जितना राधा स्वामी पंथ जै गुरुदेव पंथ दुनोद वाला राधा स्वामी पंथ तारा चंद वाला और ये सचा सोदा सरसा और जगमाल वाली वाला ये अड़क यहां पर निकटसी है इसार के पास है गंगुआ और ये ठाकुर जीर ये करपाल सेंग जी ये सारे एक ही कुए का जल है श्री शिवजाल जी के विचारों से परभावित हैं उसी क्या दार से परचार करें अब ये क्या करते हैं जैसे अपने हिंदू दर्म के सब के गरों में एक जोत जला करती देशीगी की ये तो आम देख़्या होगा आपने तो इनो ने रादा स्वामी धंदंशत गुरु आलाने जै गुरु दे वालो ने ये तारा चंद वालाने वा भीबंद करवा दी ये जोत नहीं जलानी अमने अंदर जोत जलाएंगे बता वो थोड़ा बहुत होन यग का लाब था होना था इनका पुन मनना था अभी बंद करवा दिया और इनका ज्यान आपके पास है ये वो कैसे वचन शुणाते हों सतनाम वही सतनाम है वही सत्पुरस वही सारसबद वही सार नाम वही सचखंडर वही सतलोक रुवे रादा स्वामी ये इनकी अकल देखो इन ग्यान तो सब सद ग्रंथों से अलग कर दिया इनकी एक और थूरी है इनके महापुरुस कहते रहे हैं कि हमने वेदों और गीता को पढ़ने की हो सकता नहीं हमारा ग्यान तो इनसे आगय का है जो थोड़ा बहुत गीता जी को नित पाठ करके ग्यान ये कालाब मिलना था उबंद करवा दिया इन गरंथों से नफरत करवा दी तो ये पक्के काल के दूथ थे अब कुछ वरसों के अंदर आप देख लेना अगर ये नहीं इस मारग पर लगे तो सब नास्तिक हो जाएंगे चीन जैसी सतीती हो जागी इन लोगों लेकिन अब प्रमात्मा दिया करेंगे सब को ये ग्यान सविकार करना पड़ेगा नहीं तो इस मुरुस जीवन को नास करके वो बहुत कष्ट उठाएंगे जो इस ग्यान को सविकार नहीं करेंगे दास कोई उनकी बुराईब नहीं बोल रहा इस दास को ये पता चल गया कि हम एक पिता की संतान है और यहां का जो काल भगवान है वो नहीं चाहता कि इनको यथार्च ग्यान हो सद्गरंथ हमारे पास है और गुरु हमने बना रखे हमारे हिंदू धर्म के गुरु हमें नहीं बता पाए सद्गरंथों में क्या पर्मान है इसके विरुद लोक वेद सुना करें हमारा बठा बठा दिया इनों ने तो दास का उदे से सभी पुनकर्मी प्राणियों से है यही है कि आप जी सचाई को ग्रहन करें पूरा छीतरे जाच करें जो दास सब्द बोलता है और फिर इस तत्व ग्यान को ग्रहन करें और अपना कल्यान करवाई तो पुने अत्माओं परसंग चल रहा है कि यह वो समय है अब इस अधर्म का नास होगा और धर्म का विकास होगा धर्म और दारमिक्ता सास्तरन कुल सादना करने से ही उपर उठेगी अब इतक हम सास्तर विजी को ट्याकर मनमाना आचरन कर रहे थे जिस कारण से हमें बगवान से मिलने वाला लाब नहीं प्राप्थ हुआ और हम भगवान को भूल कर फिर हम स्वें अपना लाब प्राप्थ करने के तरीके खोज लिए जैसे किसी को टेंसन होगी तो वो गुट्टी लगान लगया सरापिने लगया टेंसन खतम करने के लिए जो निर्दन है वो पहले संतों के पास जाते थे प्रमात्मा की विधी प्राप्थ करते थे संकट निवारन के लिए भी संतों के पास जाते थे तो उनको जो साधना बताते थे जो सही संत होते थे तो उनको उनसे रहत मिलती थी तो फिर वो व्यक्ति प्रमात्मा पर द्रड रहते थे अब हम क्या करते हैं संतों के पास जाते हैं वो हमें साधना विधी बताते हैं उनके दोरा बताई साधना विधी को हम खूब तसल्ली से करते हैं लेकिन रहत कुछ मिलती नहीं तो हम दूसरे के पास जाते हैं, वहां से भी इसी प्रकार उनके द्वारा बताई साधना को हम करते हैं, फिर कोई कोई लाव नहीं होता, तो लाश्ट में फिर हम क्या सोचते हैं, स्वेमी दनी बनना चाते हैं, टेंसन बुलाने के लिए दगूटी लान लगे, दूना पाप क पैसे मान लीजिया किसी विक्टी ने, दो नंबर का काम करके, मिलावट करके, या दो की वस्तु को बीस-पचास में बेच कर, पैसा इकठा भी कर लिया, तो फिर उसके साथ क्या बनेगी, या तो कोई बालक बिमार हो जागा, या कोई स्वेम को ऐसा रोग लग जागा, वो उस पैसे को दो नंबर से कठे करने का जो पाप था, वह उसके लिए सेस रह जावगा, एक विक्ती ने बताया कि जी मैं बहुत नालाइक विक्ती था, ऐसे मेरी कोई दुकान थी, बहुत पुराने समय की बात है, जब ये टेप रिकॉर्डर चले ही चले थे, वो कह रहा था उसका रिफल जो था, इस कैसेट का, एक ओडियो कैसेट ताली थी, टेप में चालाग, वो लिएकरता में तोल के बाह होते हैं, और मुझे टोटल वो सारा कुछ दो रुपे में पड़ता था, उस पे सोनी की स्टेंप लगी हुई होती थी, और उसको में बतीस-तीस रुपे में बेचता था, और वो तो तूटी जाती थी, दस-पांस दिन में फिर में उनको दमका देता था, मैं क्या करो, तो मारा इंस्ट्रॉमेंट खराब होगा, अब उस लेम तो मुझे खूब पैसा आता नजराव था, मैं ठाट मठाट समझ रहा था, फिर मेरा एक लोता पूत रोगी हो गया, और उसके पहले तो लोकल डॉक्टरों को दिखाया, उनसे इलाज नहीं हुआ, किसी नहीं बता कि वहां संत के पास जाओ, वहां जाओ, जाड़ा लगवाओ, जाड़पुक भी, साथ में दवाई भी चलती रही, फिर एक वरस तो ऐसे चला, कभी रहात हो ज लास्ट में पता चला के उसकी दोनों किड़नी फेल होगी, उसके लिए आल इंडिया इंस्टिचूट दिल्ली में गए, उसमें दोनों किड़नी फेल होगी और गुर्दे बदलवाए, उसके एक गुर्दा बदलवाए, लगबग हमारा तीन लाख रुपे खर्च हो गया, साध्य तीन लाख के आसपास टोटल, जब से वो रोगी हुआ था, लड़का स्वस्थ हो गया, कोई बात नहीं जो नुकसान हुआ, सबर किया, उसके व्युहा की त्यारी कर रहे थे, छै महिने के बाद स्वस्थ होने के छै महिने के बाद हुई लड़का, बस दुर गटना मैं, एक्सपायर हो गया, अब टक्र मार के रो रहा हूँ, जब से ये ग्यान सुना है, उससे में मुझे वो कुकरम याद आते हैं मेरे, कि जिस बेटे को सुखी बनाने के लिए, मैंने ये ऐसे जलुम किये थे, वो बेटा भी ना रहा, और वो दन भी ना रहा, अब मैंने कि अब तेरे पास क्या रहा, जो तुने पाप इकठे करे थे, वो धन इकठा करना में, वो तेरे पास जो के तुन सुरक्षीत हैं, अब इस नदर लेजिये, शिर्प है, वांदर अमराज के दर बार, तो फिर उसे ने दिक्षा लिए, पुनात्मा गल्ती इनसानों पर हैं, उनको ये मालूम है कि ये बच्चे काल से भरमित, ये ऐसी गल्तियां कर रहे हैं, वो ध्यालू हैं, जैसे पुनात्मा जब तक आप कोई ग्यान नहीं होता, और आपने जो भी गल्ती कर दी वो अक्समे हैं, माफ करने योग्ये हैं, और अब ग्यान ओने के बाद जैसे बच्चा अभोध होता है, छोटा सा बालक होता है, पालने में जूल रहा है, और उसने टटी पे साफ दोनों कर दिये, और सब कपड़े भी खराब कर लिए, हाथ पैर भी ऐसी खराब कर लिए, माता आती है, वो देखती है कि इसने सारा कुछ बिगाड दिया काम, ले अलाज नहीं होती, उसको मालूम है कि इसको पता नहीं, उसको नवावेगी, दोएगी कपड़े, सबच कपड़े पनावेगी, प्यार करेगी, फिर दूद बिलावेगी, और फिर सुलावेगी, और जब वो बच्चा बड़ा हो जा, और वो की तक कपड़े हम बैठकर टट पापों से सने पड़े हैं, तो ये प्रमातमा कभीर जी दयालू है, ये अपने बच्चों को दोएंगे, इन पाप नास एक दवाई है मालिक के पास, इनके पास एक मंतर है, जो दास आपको देगा, आपके सभी पापों का नास कर देंगे, आपके प्रहर्द के पापों का विनास करेंगे, आपके संचित पापों का विनास इस मंतर से होगा, जैसे फसल में पहले घरपतवार हो जाता था, तो उसका कोई विकलप नहीं था, कुछ एक तो कसोले कसी से उसको थोड़ा खुरुच देते थे, वो फिर भी हो जाता था, जब फसल बड़ी हो जाती थी, तो उसका कोई विकलप नहीं था, वो साथ ही पला करता था फसल के, अब एक ऐसी मेडिसियन खोज होगी है, कि उसको फसल में डाल दिया जाता है, तो खरपतवार का नास कर देती है, फसल को हानी नहीं करती, इसी परकार, यह मेटरियल यानि यह केमिकल और यह साल्ट पहले विद्वान थे, लेकिन खोज नहीं थी, इसी परकार, यह मंतर परमात्मा ने पहले ही हमारे सद्गरंतों में विद्वान कर रखे थे, यह हाथ नहीं लगे थे, अब इसकी खोज होगी, इस दास के पाद उपलब्द है, और इसे सब पापनास हो जाएंगे, और आपके करोगे, वैसा ही फल मिलेगा, पाप आपके अलग लिखे जाते हैं, पुन अलग लिखे जाते हैं, और फल मिलता है दोनों का, पुनों के लिए स्वरग मास्वरग, फिर यहां के छोटी मोटी सुईदा, राजा या अच्छी कोई पोस्ट, और नरक, यह भी परलल मिलेगा, कुटे गदे सुर की, और नहीं, यह भी वस्या भोगने पड़ेंगे, लेकिन कबीर परमेश्वर की सर्ण में आने के बाद आपको, अब यह पापों का दंड नहीं भोगना पड़ेगा, आपके प्रहर्ब्द के कर्मों का भी नास होगा, जो आपको हानिकार रखोगा, इस असाद नहां का चुट हम करें, जैसे हमने कोई सैड या जौफडी मकान बना रखे था, उसका उदेश से क्या है कि गर्वी, सर्दी, वर्सा से हमारी रख्षा करें, और जिस नहीं हमने बना रखी है जौफडी या मकान, और उस सारा पानी भी अंदर या रहा है, और प्रोड मों पुर्टेक्शन नहीं आपका आपकी तर् नसे मा पड़े हो और सोच रहो मेल मा help बैठ़या हूं तो सारी आप डायों आपपर आ रही हैं तो साधनें आपकी वो सत नहीं है सास्तरन कुल नहीं है इसलिए आपको कोई लाब प्राप्त नहीं हुरा है तो उसकी प्राप्ती के लिए आपने परमसंत की खोज करनी पड़ेगी और इनी मंत्रों और साधनाव को जो दास देता है अन्य कोई व्यक्ति देवगा उससे कोई लाब आपको प्राप्त नहीं होगा क्योंकि अन अधिकारी से कोई भी कारिये सफल नहीं होता जैसे एक सिंपल सी बात है आप जी पासपोर्ट बनवाते हैं पासपोर्ट बनवाते हैं विदेश जाने के लिए यदी वो बना दिया जाता है तो आप भी दोसी और बनाने वाला प्रादी दोनों को सजा मिलेगी इसी परकार हमने जाना सथ लोग है और ये पासपोर्ट बनाने का आदेश केवल इस दास के इत्रिक इस बर्मांड में नहीं है ये सथकर मान लेना और इस के अत्रिक जो भी कोई नाम दान साधना दे रहा है वो सास्तर भी दीता का मनमाना अचन है उनका और वो डुपलिकेट नाम दे रहे हैं उनसे कोई लाबाब को नहीं होना और इन मंतरों को भी यदि इस दास से कोई पराप्त कर चुका है और वो दुष्ट आत्मा स्वेंबू संत बनकर उनको आगे दा कर भी रहा तो डुपलिकेट पास्पोर्ट बना रहा हो उससे भी आपने बचना है इसी करके दिये काल हमारा बठा बठवाता है ये पैरलल खड़ा कर देता काल के दूतों को बगवान आये थे एक कबीर पंथ चला था उसके बाद काल ने बारा कबीर पंथ चला दिये सब क बर्मिद कर डाला प्रमात्मा कबीर जी वाली एक भी सादना उन पंथों में नाम कबीर पंथ है तो इससे आपने अब शत्रक रहना है पीछे जो गलतियां हो चुकी हैं उनसे बचकर ही हम आगे सपन हो चुकेंगे उन वो धारन भी आपको दिये जाते हैं अपने अत्म हमा हमआरे साथ हैं हमारे पास हैं जैसे परसंग चल रहा था कि जो मंतर आपको दिये जाते हैं यह यथार्थ जाप साधना है सदगरंथों में वरनित है और जो आपको दास साधना विधी और ज्ञान बताता है वो सुक्सम वेद से बताता है तत्वय ज्ञान रूपी पांचमा वेद जो है जो सचिदा नंद गन ब्रम की वानी में वरनित है उसके आधार से आपको ज्ञान देता है तो उसके अंदर complete treatment है यो, पूरा कोरस है, जैसे आप जी ने, पुईतर हिंदु धर्म के धर्मी पुरसों ने, भगतों ने, बेनों ने, पुरानों को खुब पढ़ा है, श्रीमद भगवत गीता को भी पढ़ा है, श्रीमद भगवत गीता में केवल एक मंत्र है, ओम, आठ मे ब्रम विवहारन मामन समरन ये परियाती तजन देहन सहयाती परमामगतिम। उसका भारत ये है कि गीता ग्यान दाता ये ब्रम है, श्रीकर संजी में परवेश करके बोल रहा है, ये कह रहा है कि मुझ ब्रम का क्यों लेको मंत्र है, नथिंग अलस, ये एक अक्सर है, और इस स्लोक में गए हुए प्राने भी वापस आते हैं, आठ में देह के, सोल में स्लोक में, गीता जी में ये भी सकष किया हूँ, और गीता ग्यान दाता स्वम भी दूसरे देह के, बार में स्लोक में, चोथे देह के, पांच और नो स्लोक में, और दस में देह के, दूसरे स्लोक म जनम मर्तु समापत नहीं होगी फिर गीता जी अज्जाय नमर 17 के स्लोक नमर 23 में साधना का ग्यान है तीन मंतर बताए है ओम, तद, सत ये तीन निर्देसा बिरमन है तिर्विदी समरता है यानि सचीदा नंद गन बिरम उस परमक्सर बिरम की प्रापती के लिए ये तीन मंतर की मजदूरी है साधना है अपने अत्मों और कोई मंतर इसमजापने तीसरे जाय के दस से लेकर पंदरा तक स्लोकों में गीता जी में यगों की जानकारी दी है विदी नहीं बताई है यगों का लाब बताई है तो ये सब सारा कुछ कम्पलीट जो कोर साथ को दिया गया है ये कहां लिखा है ये सुकसम वेद में लिखा है पुराणों के अंदर आप जी पढ़ते हो कहीं पर हरियम नाम है कहीं पर किलम नाम लिखा है कहीं पर सिरम लख्या है ये कहीं कोई जाब करने का बता है कोई ने किसी ने कुछ बता है तो परमात्मा ने आकर के सत्युग के पर्थम चरणम है ब्यर्माजी आदीस कईयों को मिले थे वो मापुरसों को मिलते हैं उनका गुन है तो उनको ये complete पर्थम मंतर देने की पताने की चेश्टा की थी तो उन्होंने उनको सविकार ना करके उस मैंसे अपने अपने स्वार्थवस मंतर निकाल लियर उनकी साधना शुरू कर दी और ये ऐसे जो मंतर हैं शट्रोंग मंतर हैं इनके जाब से सीगर ही लाब अपराप्त हो जाता है जैसे एक बार ये दास एक शहर में पाठ कर रहे थे पिर गाउं गाउं मंघर गर गर नगर में जाते थे सर्दालों के तीन दिन पाठ करते थे सद्सन्ट सुनाते थे सब परिवार को बठा कर समझाया करते थे तो उनका एक पडोसी था उसको बला लाए का जो आप भी सुन लो ग्यान सुनो सुनने के बाद वो पासमा कर बैठ गया दस पांट साथ भगत थे वो कहने लगा जी मुझे तो वो मंतर दे जिसमें नरी माया माया कठी हो और नहीं चाहिए हमने कोई मोक्समास की मुझ जरूत नहीं तो यह इस टाइप के विक्ति हैं वो उन्होंने ऐसा ही कर लिया पहले जैसे एक मंतर स्लेक्ट कर लिया किलम इसकी साधना के लिए इसे सिद्धियां आगी उस सिद्धि एक अलदी की गांठ प्राप्च करके पंसारी बन गे कर लिया ना सपना भी फिर किसी न तो ऐसे यूँ काम बिगाड रहा था अब यह कंप्लीट कोरस आपको जिया गा है इसको ऐसे ही करना पड़ेगा क्योंकि यदि हम एक सूट सूट खाएंगे सूट तो वो सूट का ही गुन देगी और उसको अन्य उस दियों के साथ बिलाकर प्रियोग किया जाएगा तो उस प्रकार से हम साधना करेंगे तो उसका फल होगा जैसे आज परसंग चला था कि पर्थम मंतर भी आपको दिये जाते हैं और सत्थ नाम के अंदर भी उनी मंतरों का कुछ समावेश है तो कुछ बोली आत्मा ये बर्मीत हो जाते हैं कि बता हुव नाम भी उदर भी हुई है उलट पूलडर करके यहां दे रखे इनमें बहुत अंतर होता है जैसे एक आयरवेद में लिखा है कि सहद और घी को यदि समान मातरा में मिला जाये तो विस बन जाता है और उसको विसम मातरा में बनाया जाये तो वो अमर्त बन जाता है जैसे दो चमच सहद और एक चमच खा लिया तो इसका काम करता है तो इसी परकार वैद को पता होता है कौन सी वास्दी किस परकार मिलाने से ये गुण युक्त होती है तो ये दास अध्यातम मारग का वैद है आप एक सिंपल समझो आप जनम मरण रोग के रोगी हो ये दास वो वैद है जिसको complete course याद है इस जनम मरत्यों के रोग के नास करने का और आज तक या तो भगवान को ग्यान था या प्रवात्मा जिन मापरसों को मिले है वो कौन कौन है आदनिय दरमदास साहिब जी आदनिय नानक साहिब जी आदनिय मलुकदास साहिब जी आदनिय दादू साहिब जी आदनिय ग्रीबदास साहिब जी गाओं छुडानी जलाज़जर रियाना आदनिय गीसा दास साहिब जी गाओं खेकडा जिला मेर्ट उत्तर परदेश वाले इन मापरसों की तो दास को बगवान ने कि तुम इन मंतरों का जाप कीजिए लेकिन आगे तो सत नाम और सार नाम है ये भी सारुजनिक नहीं करना लेकिन वो मातमा पर्थ मंतर का जाप देते थे लेकिन बीच बीच के पांच नाम ही देते थे जो आपको साथ मंतर अब बना कर दे जाते हैं इसलिए गुरुगर्ण साहिमन पांच मंतरों का और पांच धुनात्मक सब्दों का दो जिकर है वो इन ही कमलों के अंदर सभी भगवानों के इन में कमलों में ये धुन हो रही है जैसे आप देखोंगे राष्टप्रती भववन में भी एक धुन चलती रहती है और गौवर्णर भववन में भी एक धुन चलती रहती है अब तो अटोमेटिकली इंस्क्रूमेंट बनके पहले विश्येश ड्यूटी लगाई जाती थी नौकरों की वो उनके वहाँ एक विश्येश परकार की राष्ट्रिय धुन का हमेशा चालू रखते थे तो इस परकार इन सभी बगवानों के इन कमलों सथानों पर जहाँ जहाँ यह इनके लोग हैं वहाँ यह धुने हो रही है उनका फिर हम सुन रहा है इस टेलिवीजन में हमारे सरीर में जैसे कोई भी कारिय करम कहीं हो रहा है तो टेलिवीजन पर हम यहाँ देख रहे हैं लेकि वो टेलिवीजन में नहीं है वहां तो हम देख रहे हैं वह वाश्टाम में कहीं और होता है तो ऐसे ये मंतर हैं तो पुन्यातमाँ जो दास आपको मंतर देता है जो ग्यान देता है ये बिलकुल फाइनल समझ लेना और उपदेश प्राप्त होने के बाद केवल आप दास जो आदेस आपको दे उसका पालन पालन करना है उसमें अगरम मगरम नहीं करनी है नहीं तो फिर आप बक्ती ही न हो जाओगे तो कहने का बाव यह कि आज का जो सत्सिंग चल रहा है कि सुदेस्दे से है कि यही वो समय है जो हमें मोक्स प्राप्त कराएगा परमातमा ने कहा था 600 वर्स पहले जब मालिक कभीर परमिस्वर जी आये थे कि जब बिचली पीड़ी आवे गीतरमदास जी कि तब तक तुँ इस मंतरों को छुपा के रखना इस मूल ग्यान को भी डिकलेर मत करना तुम नहीं तो इन काल के भेजे हुए दूतों के ये मंतर और ये नाम ग्यान सब आथ लग गया तो वो भी यही परचार करते पाओं जैसे रदा स्वामी पंथ है डेरा सत्था सोदा सरसार ये जगमाल वारी ये किरपाल सिंग ठाकुर सिंग और ये ब्यास वाला देरा जै गुर्देव और ये बिवानी वाला दनोद वाला दुतारा चंद वाला ये सारे सर्धालू बिचारे चले तो थे बगवान पाने के लिए लेकिन ये सिवद्याल का फसगे उसने कख पता नहीं था पांचों नाम काल के जाफ करे और करवायर बूत बन गया और काल प्रेड़ना से भुली बाली सर्धालू सारे बलाइंड फेद करके क्योंकि सर्धालू का सभावी गुन होता है वो अपने गुर्देव पर बलाइंड फेद करता है और इसी से सफलता मिलनी थी लेकिन उसका दुर्पयोग हो गया बबूल के पौदे को किकर के पौदे को आम का पौदा जान का बोलिया और उसकी से चाहिए कर रहे हैं आम प्राप्ति का उदेश से रख कर ये इनकी महा भूल है पांचो नाम काल के रुमोक्स की परतिक्स्या देख कैसी भूल लगी है इनके तो पौदे अत्माओं दास का प्रियतन ये ना समझना कि मैंने आपसे कुछ धन संग्रित करना है ना दास दो रोटी खा रहा था नोकरी थी सरकारी जेए की पोस्ट पर विराजमान था दो रोटी का गुजारा बहुत ठीक चल रहा था लेकिन जब से दास को ये पता चला जब तक नाम देने का आदेश नहीं था तब भी दास गरगर जा जाकर समझाया करता था गुरुदी से लाकर के नाम जला करता था और फिर उन्हों ने दास पर ये भार सौप दिया आशिरवाद देद जिया कि बेटा तुम नाम दिया कर तो उस दिन के बाद फिर और ज़्यादा जम्हवारी बढ़गी स्तत्व गयान को फैलाओं विरोध का भी रिकार्ड तोड़ दिया कार्ण ने करोथा कार्ण करूआ दिया इसी कारण से अत्याचार करवा दिया हमारे ऊपर लेकिन समर्ट साथ था कुछ भी गार्ड नहीं पाए पिछला इत्यास देख लो संतों बगतों के साथ दिनों ने जुलम गुजारे लेकिन वस्था फल नहीं हो पाई अन्त मैं मूँ की खानी पड़ी और यही दसा अब इनकी हो रही है तो पुनात्मा प्रमात्मा का एक विद्धान है क्योंकि प्रमात्मा कवीर जी जबाये थे उनके साथ भी बहुत कैर तोड़े थे नकली गुरूओं ने जुलम करवाई थे उबलते वे सरसों के तेल के कड़ाई में बठा दिया बगवान को लेकिन कुछ भी गाड़ नहीं पाई जेरे कुए में डालकर उपर से कंकर पत्रों से भर दिया प्रमात्मा बाहर बैठे पाई कारण क्या था वो यही ग्यान दिया करता दो दास आज उन्हीं का दिया हुआ आपके रूबरू कर रहा है आज आपको क्यों से भी कारिये हो गया क्योंकि आप सेक्सी थे और परमाना आपके समक्स है ये undoubtedly इइंटरनेट ये प्रोजेक्टर ये चैनल मालक ने आपके लिए बनवाए ना जीव सत्र की सोच नहीं यह इस तरह की इंस्ट्रुमेंट बना ले ये पहले ना बड़ायाज ते सो साल पहले कहां थे ये वही मनुश थे अरिन ते अच्छे बुद्धि मान और बहुत अच्छे नेक आत्मा थी अब प्रमात्मा ने ये बुद्ध ही दी है ताकि मेरे बच्चे गर बेठे देख सके परमानों को और पहले सिक्सित की आपको के इन बरमित करने वाले काल के दूतों से तुम स्वम सत्रक हो करके देखो इन सत्गरंथों को ये क्या बता रहे हैं इनी की साक्सिक लेकर के ये आपको इसके विप्रित ग्यान दे रहे हैं तो आज इसलिए हम सफल हुए कि आप सिक्सीत है और सात्म बगवान का पंजादास के साथ है। और उसके बिना ये किदम भी नहीं चल सकते हैं, अभीसे एक गहर कल्यूग में हैं। और आज हम कितने सफल हो रहे हैं क्योंकि हमारा ज्ञान सच्चा है, हमारा भगवान सच्चा है और हम सत्थ के उपर संग्रश कर रहे हैं। अब जो परसंद चल रहा है कि हम परमात्मा की बगती, परमात्मा की प्राप्ती के लिए ट्राइ कर रहे हैं। लेकिन सास्त्र विजित्याक के मनमान आचन करके हम वहीं के भोई खड़े हैं, हमारा हर तरह से गर्यावट में आगए हम, हमारे विचार गर्यावट में आगए हैं, हमारी करियाएं में बहुत अंतर हो गया, स्रांढ़िंग अक्षेतर हम देखते हैं, जहां भी देखते हैं हमारे बच्चे जो अपदेश लेकर जाते हैं क्योंकि नहीं तो सब बुराई छोड़नी हैं तो घर में पड़ोस में रिष्टेदारी में सब जगए वही बुराई अंगरस्ते हैं बीडी स्राब मास्तमाखो माया जोड़न की चर्चा दूसरा ग्यान नहीं तो पुझा तुमाओ कुछ दिनों के बाद हमारी संख्या बढ़ती जाएगी जब हमारी संख्या बढ़ेगी तो बुराई वाले लोग सर्माने लग जाएगे उनको अब तो कोई सर्म नहीं रही बाप बेटा कठे बैठके दारूपी हो है बता सर्म रही फिर फिर छोटे-छोटे बच्चे भी धिक्का रहेंगे कोई रिष्टे दार भी आ जाएगा आप क्या पी रहे हो ये कोई सरापीने की चीज है इसके कहते हैं कामका कोने वाले का 70 जनम तक अंधा हो डोलै सथर जनम गमन करें बोगें पर नारी शत्र जनम कटेंगे शीशन साक्सी साइब हैं जग दीशन जो ऐसे पाप करेंगे उनके सत्र जनम तो लगातार वो बली के बक्रें बनेंगे पर्मात्मान ने कहा कि सौनारी जारी करें एक पर स गमन करने का क्या बता है कि सत्तर जनम तर अंदाओ कर दक्ये खाओ है और फिर सत्तर जनम वो बली का वकराबन का गल कटवाओ है कितना गोर पाप है और फिर कहते हैं ऐसे ऐसे सो नारी जारी करें सुरा पान सो बार एक बार सुरा पान करने का कितना पाप है मपद्रा पीए कड़वा पानी अर सत्र जनम कुट्धे के जानी जो मद्रा एक बार भी पीते हैं सत्र जनम कुट्धे के होंगे जैसे आप मैं मारीची जी के माविर जैन के जीव की कथा सूनते हो 60 करोड बार 20, 30 करोड बार कुटा तो यह इनी दोसों के परतिफल में बनते हैं तो हम गलतियां कर जाते हैं किसी जनम में फिर वो लिखे जाते हैं कठे होते हैं फिर भोगने पड़ते हैं तो क्या बता है मद्रा पीवे कड़वा पानी सराप पीता है जो सत्तर जनम कुटे के जानी और फिर क्या बताते है परदवारा इस तरी का खोल ले सत्तर जनम अंधा हो ले फिर क्या बताते हैं सो नारी जारी करें जो सो नारी पर नारी वो गएगा उसको कितना घोर पाफ हो गां और सुरापान सव पार एक बार सुरापान यानि सराप पिने का कितना दोस है ? अभी आपको बता दिया, ऐसा सो बार कर ले और एक तिनम उकबर दे, पीने वाले का तो गरक बीड़ा है, एक उकबर के देने वाले को इतना फाफ लगेगा। मैं इमानचर प्रदी इस्टिक मंडी से आया हूँ जी। सर क्या करते हैं आप? सर मैं पहले आर्मी में था, अभी एक सर्विसमन होने के कारण मैं यहाँ पर स्टेट गवर्मेंट के अंडर जो हूँ एजकुरिशन डिपार्टमेंट में जेविटी पद पर कारे रतू हूँ संत रामपाल जी महराच से नाम दिख्षा लेने से पहले आप क्या बक्ति साधना करते थे? सर संत्रामपाल जी महराजी की नाम दिख्षा लेने से पहले मैं देव देवताओं की भगती करता था और खास कर मैं संतोसी माता को बहुत पूजा करता था इनकी और इनके व्रत भी करता था मैं सर जैसे कि आपने बताए कि आप देवी देवताओं की पूजा करते थे आप उनके वरत भी करते थे तो हम आपसे जाना चाहेंगे कि आपका संद रामपाल जी महराच से नामदिक्सा लेने का क्या कारण था क्या वज़य थी सर कुछ एक ऐसी समस्या खड़े होगी इन देवी देवताओं की पूजा करते करते मैं एक समस्या से गंबीर घायल हो गया जैसे मेरे पेट में एक ऐसी समस्या एक गैस्टिक होने लगी सर और गैस्टिक इतनी जवरदस्त होती थी कि मैं खाना निखा पाता था दो फुलके ख नहीं तो आपने बताए कि आपको गैस्टे की बिमारी थी तो इसके लिए अगर आप किसी अच्छे होस्पिटल में अच्छे डॉक्टर को दिखाते तब भी तो आपकी बिमारी ठीक हो सकती थी सर डॉक्टर की तो बात क्या देखो मैंने हर मंदिर मस्जिद गुर्दवारा चर्च कुछ भी चीज नहीं छोड़ी अगर आपको कोई बिमारी थी तो आप हॉस्पिटल जाते तो आपकी बिमारी का इलाज होता सर ये जो प्रॉब्लम थी मेरे को ये गैस्टिक थी जैसे पेट में फुला हो जाता है एकदम जैसे मैं एक रोटी च्पाती दो च्पाती घाता था तो मेरा पेट एक दम फुल जाता था फुलने के बाद फिर क्या होता था कि मिरे को सांस लेने में दिक्कत आती थी और मैं पूठना बैठना मुश्किल हो जाता था इसके साथ-साथ कि मैं सोता है रात को जब तो डेली मेरे को जो है एक ऐसी प्रेतवाद आती थी और दबाती थी मेरे को हर रोज मैंने चिलाना जोर से लेकिन मेरे मुह से आवाज भी नहीं निकलती थी मैं चिलाने की कोशिस करता जब मेरे को दबाती थी तो मैं जो है चिलानी पाता था मेरे आवाज निकलती थी मुह स और ये डेली का मेरे साथ ये काम होता था और मैंने होस्पिटल में जो टेस्ट करवाया टेस्टों में कोई भी फाल्ट कुछ नजर नहीं आया डॉक्टरों को डॉक्टरों ने का भी आपकी पोर्ट जो है ओके हैं आपको दुआई देने की कोई जुरूरत नहीं वो फिर भी मेरे को गैस्ट की द्वाई देते थे लेकिन उससे कोई रात नहीं मिलती थी मेरे को तो आपने बताया कि आपको पेट में प्रॉब्लम थी आपको गैस्ट की बिमारी थी जिसका कहीं कोई इलाज आपको नहीं मिल रहा था तो आपकी ये जो बिमारी थी आपको ये जो प्र टीट था और वहां पर उस साथी ने जब मेरे से पूछा जब मैं छोटी काट के वापीस गया, तो उसने बहुद की मत करना, अगर तु अगर तो संत्रामपल जिमारा जी का ग्यान सुन, और घ्यान सुनने के बाद उनकी संट ग्रण कर अगर तेरे को रात मिलती है तो ठीक है नहीं तो तो वहां पर मुढ़के भी मत जाना उनके कहने पर जब मैं ये बात सुनी तो मैंने का ठीक वोड़ा भाई मेरे को आप इस चीज को देखो एक बार सुनो समझो क्या है क्या नहीं है, अगर मेरे को रात होती है, तो इसमें कौका सी बुरी बात है, इन्हों ने क्या किया है, मेरे को फ़ॉन के अंदर सत्संग दिये, 2-2 गंटे के 3-3 गंटे के सत्संग दिये, संत्राम पाल स्ट गंदी मह. दो मैने रात को भी शुनने दिन में भी सुनने और और सnds फोर्थ पल्किया अपनी पत्नी को और मैंने में अपनों जावे जाओगा और व्रवाडा से मैंने क्या हिया जाते हैं महारा जी से नामदिक्सा ली संजend जी जैसे कि आपने बटाए कि आपकी पेट की जो बिसक बमारी, जो काफी लंबे समय से चली आरी थी, वो संतराँपाल जी, महाराजिंके के सत्संग सुनने मातral से ठीक हो गई तो, सबसे पहले संत्रांपाल जी महाराजी से लेने के बात पअग् का आपको इसके अलाव कोई लब मिला गाला गार्ड के लिए के लिए मैं इन समस्याओं का अपनी फिर्फ मंदी में सरकारी सिल्समाइब में धिखाया that और यहां मंडी में हमारा एक मांडव हॉस्पिटल है, प्राइवेट वहां पर भी दिखाया मैंने, लेकिन मेरे को कोई भी रहात कहीं नहीं मिली है, उसके बाद देखो एक तो मेरे को प्रमात्मा की रजा संत्रामपाल जी माराज की दया से मेरी ये समस्या हल हुई, दूसरी समस्या मैं आपको बताता हूँ, मेरी पतनी जो है, उसको थाइराइड की प्राइड की प्राइड हो गई, और थाइराइड प्राइड प्राइड इतनी बढ़ गई थी, कि डॉक्टर ने पताया था, उसके मैंने टेस्ट कुआ है, चंडीगर कमांड हॉस्पिटल में, और पीजी आई में भी उनके टेस्ट करूआ है, लेकिन डॉक्टर का जवाब क्या मिला, कि भी जब तक जियेगी, तब तक दुवाई खाएगी, लेकिन उसने दुवाई ले ले ली, दुवाई खाना शुरू कर दी, और दुवाई खाते खाते उसको दो तीन मिने वह थे, कि इसने दुवाई खाना अपने आप बंद कर दी, मैंने संतरामपाज जी महाराज से उसको नाम दिखसा दिलवाई, और उसने क्या किया, दुवाई खाना बंद कर दी, उसने कहा मेरे को उल्टी आने लगी, अब वो प्रमात्मा की भग्ती करने लगी, उसके बाद, जब मैं तो डॉक्ट ने का वही थाईराइड है नहीं मैंने उसको पुच्छा मेला, दुआई खाणी है या नहीं खाणी है तो उन्होंने का वही आपको दुआई खाने की जिरूरत नहीं है थाईराइड नहीं ब्राबर है आपका बिल्कुल रपोर्ट ओके है तो वही दिन है उस दिन से आज तक तक तक्रीमां दस साल हो गई है हमने कोई भी द्वाई नहीं खाई है द्वाई खाना बंद कर रखी और मात्मा संत्रामपाल जी महराज की रजा से बिल्कुल ठीक है और तीसरा लाब मेरा बेटा था टेर्ट साल का था टेक साल के बाद उसकी किद्नी में प्राहिव पर्वयलमां अगई पिसाव रोख गया उसका एडिमिक और चंडी अड्सेल अगर बिलकुल ठीक है उसको कोई दौई की जूरूरत नहीं है बिलकुल भीना दौई के बिलकुल फिजिकल फिट है और लाब आगे ऐसे ऐसे हैं देखो सर की संत्रामपाल जी महाराज की इदया से घर में जो कलक लेस बना रहता था आपस में छोट-छोटी बातों में की दया से देखो मैं जब रिटायर आया फोच से यहां पर तो आने के बाद जो है मेरे को संत्रामपाल जी महाराज की किये कि जो मेरे को आने के बाद यहां पर भी हर सुक्षभ दह मिली है और प्रमात्म की रजा से बगती भी बढ़िया कर रहा हूँ अभी सर क्या आप कोई नसा भी करते थे सर नाम दिक्सा लेने से पहले मैं क्या नसा करता था मेरे गर में सबसे अदिक नसा करते थे मेरे पीता जी देखो बीढीों के 10-10 बंडल पीजाते थे दिन में और उसके बाद वो सिराब पीते थे और मास काते थे और आपस मैं घर में कलाक, कलेस बना रहता था और मैं भी ऐसे ही नसे में था जब फौज में ड्यूटी करता था तो फौज में ही मैं नसा कर लेता था जैसे गुट का खाना, सिगरेट पीना और यहां तक की गांजा तक पिया है मैंने और दारू भी पी लेता था लेकिन संत्रामपाल जी महराज की क्रिपा से जब मैंने नाम दिक्सा लेने के बाद मेरी समस्याओं का हल होता चला गया और घर में सुक शान्ती और बढ़िया से काम चल रहे संत्रामपाल जी महराज की क्रिपा से और अब मारे घर की स्थिती बहुत बढ़िया हो गई अब हम संत्रामपाल जी महराज की क्रिपा से जो है नस्य की तरफ तो हमारा ध्यान भी नहीं जाता देखना तो दूर की बात है और मेरे पिता जी भी बहुत दिकन नसा करते थे आज वो संत्रामपाल जी महराज की क्रिप ठीक है बिलकुल नसे की तरफ बिलकुल उनका ध्यान नहीं है और देखते भी नहीं है मारे घर में कोई भी बच्चे से लेकर बड़े तक कोई भी नसे की तरफ नहीं है कोई भी हाथ नहीं लगाता है और कोई लाता भी नहीं है घर के अंदर सर जिस तरह से आपने बताया कि पहले आप भी नसा करते थे आपके पिताजी भी नसा करते थे और जैसे ही आप लोगों ने संत रामपाल जी महाराज से नाम दिखसा ली है आप सबने नसा करना छोड़ दिया तो ऐसा संत्रामपाल जी महाराजी आप लोगों को क्या बताते हैं इसके लिए क्या कोई दवा ये जड़ी बुटी दी जिसको लेने के बाद आप लोगों का नसा छुड़ गया सर ऐसा कुछनिय जड़ी बुटी कुछनिय संत्रामपाल जी महाराज का सास्तर अनकूल गयान है जिसके अंदर सिरी मदवत गीता बेद पुरान हर सास्तरों का गयान है और सास्तरों के आधार पर ही बक्ती मार्ग बताया जाता है और संत्रामपाल जी महाराज ऐसी बक्ती दे हैं और वो चागर भी नसा नहीं छोट पा रहे हैं तो क्या वो भी आपकी तरह संत रामपाल जी महाराज से नाम दिख्षा लेंगे तो क्या उनका भी नसा छोट जाएगा सर आज कल की जो समाज की हुए पीड़ी है देखो नसे के चक्र में इतनी पड़ी हुई है जो नसा छ वही फाइदे मिलेंगे जो हमारे को मिले जैसे हम नसे से ग्रस्त से हमारा नसा छुटा हमारे को सुख सांती मिली घर में कलक क्लेस जो है दूर हुए और हर चीज में मारे को क्या हुआ कि फाइदा होता चला गया संजय जी आपने बताए कि संत रामपाल जी महराच से नामदिक्सा लेने के बाद आपकी बिमारी भी ठीक हुई और आपका नसा भी छुड़ गया देखिए सर हिंदुस्तान को संतों की भूमी कहा जाता है तो क्या आपको नहीं लगता कि अगर किसी और संत से आप नामदि चुड़ाएंगे और उनकी साधना ही ठीक नहीं है वो साधना भी सास्तर विरुद साधना करवाते हैं वो अपना मनमुखी ग्यान बताते हैं अपनी दंत कथा के साब से ही बगतों को ग्यान बांटते हैं वो उनके अंदर कोई भी प्रमानित ग्यान नहीं है उनके पास ना दिख्षा लेगा उसको हर लाब प्राप्त मिलेगा और वो जो है अच्छे मार्ग पर चलेगा देखिए सर संत रामपाल जी महराज एक सिंपल से साधारण से दिखने वाले संत है वो ना भगवा बस्तर दारण किये होते हैं ना वो लंबी-लंबी डाड़ी मुच रखते हैं ना गले में अमालाई पहनते हैं एक बहुत सिंपल से साधारण से दिखने वाले संत है तो आज का जो भगवा बस्तर पहनने से और दारी मुच बढाने से जो है संत नहीं बनते है जैसे कि हमारी सिंपल गीता जी के अध्याय नमबर 15 के स्लोक नमबर 1 में कहा है कि जो उटे लटके वे संसार उपी ब्रिक्स के हर भाग को सववेदवित बता देगा वो तत्तवदर्शी संत है और आज की तारिक में संत रामपाल जी महराजी एक ऐसे पूर्ण संत है जो ग संत रामपाल जी महराज जी हो पूर्ण तत्तो दर्शी संत है और उनके द्वारा दिये गए सत भक्ती मार्ग से ही सब के दुख जो है दूर होंगे और जो है मर्यादा में रहकर भक्ती करने से हर तरह की सुकसांती मिलेगी एक बूत्प्रेत की बादा थी मेरे तरब से क्य नगर में अनंतना के अंदर जो हूँ पोश्टीर था आरार के अंदर और वहाँ पर मैंने मौलमियों से भी तावेज गिरा लिये मस्चिद में गया उनसे मैंने बहुत कुछ कोशिस की कि मैं ठीक हूँ लेकिन मेरे को कोई रहात नहीं मिली उसके बाद चर्च मेरी फ्रोजप गर पहुंचा गर पहुंचने के बाद रात को मैं सोया ही था अपने बैड पे रात को ठीक 12 बज़े का समय चल रहा था और मेरे को सपना चल रहा था कि जैसे एक राक्सस ऐसे आया जिसके दो दान्त उपरी तरफ दो नीचे की तरफ बहुत बड़े बड़े दान थे और वो एस बूट को हाथ से ऐसे मारा कि उसको सुर्फ हवा ही जा रही था उस हाथकी हाथ भी ठचनी हो रहा था तरफ रहा प्रर बहुत रहा दूर fो खमाया Sakit बाद वो कभी भी मेरे को नजर नहीं आया और ये जो मेरी भूत प्रेट की जो बादा थी ये देखो आट-दस साल से चल रही थी मेरे को तो ये संत्रामपाल जी महाराज की एक दया है मेरे उपर की मेरे को जो है इससे मुक्त कराया है नोने और मैं अभी ठीक हूं बिलकुल संजर जी आपने बताया कि संत्रामपाल जी महाराज ने आपकी भूत प्रेट की बादा दूर कर दी तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि क्या संत्रामपाल जी महाराज ने आप लोगों की भूत प्रेट की बादा ठीक करने के लिए आपसे कोई पैसे भी लिए सर मैं पताना चाहता हूँ आपको की संत्रामपाल जी महाराज जो है एक साधान व्यक्ति नहीं है वो पूंड प्रमात्मा के सरूप में आये हुए है और वो सिर्फ एक आस्रीबाद मातर देने से ही अपने बगतों को अपने बच्चों को जो है सुख और सांती देते हैं उनक हम अच्छे से बगती करते हैं प्रमात्मी की रजासे घर में ऐसा कोई भी कर्ष्ट नहीं आता है जो हमारे को हानी पहुंचा सके संज़ जी हम आपसे जाना चाहेंगे कि जो लोग आज भी भूत्ब्रेत की बाधाओं से परिसान हैं उन लोगों को आप क्या संदेश देना चाहेंगे क्या कहना चाहेंगे सर मैं उन लोगों से प्राफ्टना करना चाहता हूँ कि जो लोग भी भूत प्रेत इन बादाओं से ग्रस्त है आप भी एक बार संत्रामपाल जी महराजी के ग्यान को सुनें समझें और संत्रामपाल जी महराजी की सरण को ग्रहन करें और आपकी भी जो भी आपकी बूत प्रेत की बादा है जो भी आपके कश्ट है जो भी आपकी बीमारी है जो कहीं भी ठीक नहीं हो रही है मैं आपको दावे के साथ कहता हूँ कि आपकी ये जो समस्या है सारी संतरामपाल जी महाराजी के एक आश्रिबाद मात्र लेने से छो है ठीक हो जाएगी आप बिलकुल सुखी हो जाओगे और आपको अच्छा भक्तिमार्च मिलेगा ये जो लोग संत रामपाल जी महाराज से नामदिक्सा लेना चालते हैं वो उनसे नामदिक्सा कैसे प्राप्ट कर सकते हैं सर संत रामपाल जी महाराज से नामदिक्सा लेने के लिए आप सोसल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जाए और वहाँ पर YouTube पर या Facebook पर जो है आप संत्रामपाल जी महराज सत्संग को सर्च कीजिए और सर्च करने के बाद सत्संग के नीचे एक पट्टी चलती है पट्टी के उपर contact number वता है उस contact number से आप बात कीजिए बात करने के बाद आपको नजदी की नामदान के इंदर पर जो है जाने के बाद आप जो है नामदिक्सा ले सकते हैं क्योंकि आज कल हर डिश्टी के अंदर जो है जगा जगा पर संत्रामपाल जी महराजी के नामदान के इंदर खुले हुए आप नजदीकी से नजदीकी नामदान के इंदर पर कॉंटेक्ट करके जो है नामदिक्सा ले सकते हैं जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका सर नमस्कार संतरामपलजी महराजी के शुब आशिवात से पूरिव विश्व भर में 500 से भी जादा नामदिक्षा के इंदर हैं जिन पर संतरामपलजी महराजी द्वारा ओनलाइन निशुल्ट नामदिक्षा दी जा रही है